दोस्तों नमस्कार, आज मेरे सामने आप एक बकरी देख रहे हैं जिसको दो दिन से आफरा आ रखा है। इसने कुछ ना कुछ खा लिया ऐसा लग रहा है और हमने इसके पेट को देखा तो वाकई इसमें पानी भी बोल रहा है और दस्त कर रही है। अब अगर मान लो कभी भी आफरे में, जैसे ये आफरा भी है, आफरा आ रखा है, आफरे में अगर दस्त हो रहे हैं या कुछ भी खाने पीने से दस्त हो रहे हों और ऐसी कंडीशन में अगर एक गलती बकरी पालक भाई कर दे तो बकरी की जान जा सकती है। इसकी कंडीशन देख रहे हैं आप, बहुत ज़्यादा कंडीशन डाउन है, टसक रही है ये, करा रही है ये, और आज से ही नहीं रात से ही करा रही है, पिछले 24 घंटे से ये करा रही है। लेकिन क्यों करा रही है आपको पता है? क्योंकि इसको हुई थी कल दस्त और दस्त में इसको दस्त बंद करने की गोली दे दी गई। गोली कहाँ है? वो वहाँ वहाँ से लाना, वो वो गोली लाना, देखो वो वो जो दी थी, हाँ एक हाँ, तो दस्त बंद करने की गोली इसको दे दी गई। और ये जो गोली इसने इतना खतरनाक काम किया, ये देखिए, ये गोली इसको दे दी गई, इसने इतना खतरनाक काम किया, दस्त बंद हो गई और दस्त बंद होते ही इसने कराना शुरू कर दिया, टसकना शुरू कर दिया। तो कभी भी अगर आफरा किसी बकरी को आ जाए और उसकी वजह से अगर दस्त हो रहे हैं, उस दस्त को रोकिए मत, उस दस्त को होने दीजिए, वो दस्त फायदे के लिए हो रहे हैं तो होने दीजिए और जल्द से जल्द नज़दीकी पशु चिकित्सालय में संपर्क करके और इलाज करवाइए कि ऐसी कंडीशन में बकरी की जान भी जा सकती है। तो इसीलिए दस्त को हमें अच्छी तरीके से समझना होगा कि अगर आफरा कोई चीज़ खाने की वजह से आई है या आफरा मतलब टिम्पनी ब्लॉट गैस भर जाना, ये चाहे किसी भी कारण से हो, लेकिन अगर आफरे की शिकायत है और दस्त हो रहे हैं, उसे कभी मत रोकिए, उसे रोकने की कोई भी दवा मत दीजिए, नुकसान हो सकता है। इसीलिए प्लीज़ दस्त को भी समझना है, आफरे को भी समझना है। हाँ, ऐसे आफरे को ठीक कैसे करेंगे? देखिए, इसने अनाज खाया है तो अगर अनाज खाने की वजह से आफरा आ रहा है तो उसमें आप मीठा सोडा दीजिए, मात्र 10 से 15 ग्राम मीठा सोडा पर्याप्त है और बहुत शानदार काम करेगा। अगर मान लीजिए खाने पीने की हिस्ट्री नहीं है और आफरा आ गया है तो आप सरसों का तेल दीजिए एक कप, ज़्यादा की आवश्यकता नहीं है, एक कप सरसों का तेल और उसमें मात्र पाँच ग्राम हींग मिला दीजिए। हींग पाउडर माताएं मैंने घर पे काम में लेती ही है, तो हींग और सरसों का तेल दे दीजिए। जब आपको अनाज खाने की कोई हिस्ट्री नहीं बताई जा रही है, नहीं है ऐसी कंडीशन में तो ये दे दीजिए। और अगर अनाज खाने की हिस्ट्री है तो भाई ऐसी कंडीशन में आप दीजिए मीठा सोडा। कभी भी दस्त रोकने की जो गोली है वो नहीं देनी है और जो भी चीज़ें आप दे रहे हैं नज़दीकी पशु चिकित्सालय में जो पशु चिकित्सक है उनकी सलाह से ही देनी है, ऐसा नहीं कि कोई भी दवा उठा दी और दे दी।